हलो फ्रेंड वेल्कम तो पॉपर्टी बोलो और आज हम लेगे आए आपके लिए एक बहुत ही शांदार बहुत ही जबरदस्त लग्चुरी सेग्मेंट का विला और अगर हम इसकी डिटेल्स की बात करें पर डिटेल्स की बात की ओपर है पहले और यह चैनल सब्सक्राइब क कि अगरम बात करें तो किरण भिहार नियू करा सुईट मांसौर एक स्टेंशन में आपको एक विला मिलता और मात्र एक किलो मेटर अंदर है अपने में वेंनु संगाने रोड से और में रोड से उसकी दूरी में जोशा मेंनली की बोल दिया कहली का छाली ऑठास मीटर में जो है मेन रोड से जो दूरी है वो पचास मीटर है, और निू संगने रोड से जो दूरी है इसकी वो मातर एक किमोमेटर की दूरी पैर है ये, बहुत अच्छी Agt Carter location है भोट बढ़ी है जहां पर मिलते हैं आपको 4 proição Bes монzarह को मिलते 15.6 into 59 यानि 102 गज के अंदर जो है यह आपको जो विला है या आपको मिलता है फ्रेंट जो है साड़े 15 से ज्यादा कस का जो फ्रेंट है वो बहुत अच्छा लोग इसको देता है इस्ट फेसिंग है यानि सूर्य होगेगा तो आपकी उपर जो है पॉजिटिव किरने फेकेगा जेडी अप्रूवड यह प्रॉपर्टी है लोनेबल है फुली फंडिश कंडिशन में आपको यह मिल जाती है सेमी फंडिश कंडिशन में भी आप इसको ले सकते हैं और जो प्राइस की डिटेल है वो हम वीडियो में आगे बताएंगे अभी बतादी तो आप वीडियो कूरान देखोगे ठीक है तो वीडियो को आप आगे देखिए तब तक के लिए आप करिए क्विक टूर और बात करते हैं फिर प्राइस के बारे में प्राइस के लिए प्राइस के लिए रमान देखिए तो फ्रेंट अब हम करते हैं इसका डेफ टूर और सबसे अच्छी बात जो इस विला की जो लगती है वो यह है कि इसका जो फ्रेंट वो बहुत बढ़िया है साड़े पंदरा से जादा का आपको यहां पर फ्रेंट मल जाता है आप देख पाएंगे ठीक है एलिवेशन आप एलिवेशन जो है वो मौडन स्टाइल में डिजाइंड है और सबसे अच्छी बात जो है आप यहां पर जो रोड देखेंगे 30 feet की रोड है और कनेक्टिविटी ती बढ़िया है मोहाना वाली जो मेन रोड जो है इसको हम स्केरों रोड की बोलते हैं वो सिर्फ यहां से मान और पार्किंग स्पेस के अगर हम बात करें तो काफी अच्छी स्पेस आपको मिल जाती है यहां पर आप दो हैजबेक कार्स खड़ी पार्क कर सकते हैं यह आप अपनी एस्यूवी वह भी आप पार कर पाएंगे तो आपी बढ़ी आप से पार्क हो जाएंगे तो काफी पाएंगे और यहां की भी आप सीलिंग की डिजाइन दे सकते हैं वोडर स्टाइल में यूपीवी से पैनल के तुरू आपको से लिंग मिल जाती है और यह जो फर्य जो घर है आपको फुली फॉनिस्ट और सेमी फटनिस्ट दोनों ही कंडिशन में मिल जाता है अब हम सैमी इरिया की तरफ या देफिल लिविंग एरिया की तरफ और यहां पर भी जो है बहुत अच्छे इन्होंने तरीके से इसको डिजाइन किया है और बहुत ही स्पेशियस है काफी अच्छी विर्थ के अंदर आपको यह मिलता है लेप हैंड साइड में आपको जो है अपने शो आपको यहां पर मिल जाता है आपको यहां पे अब चलते हम केचन यहां तरहां यहां तक मुझे लगता है जो लेडी जे उनको काफी पसंद आईगी जो kitchen है kitchen की size बहुत ही adequate है बहुत सही है जितनी width चाहिए होती है model kitchen आपको मिलती है और काफी सारे racks दे रखे हैं आपे जहातर मैं देखा है कि racks जो हैं कम मिलते हैं तो storage options कम हो जाते हैं बढ़ यहां आप देखेंगे बहुत सारे racks हैं बहुत सारे storage options हैं तो आप easily जो है अपना काफी सारा समान store कर पाएंगे चिमनी आपको मिल जाती है modern style में कैफ की, कैफ ब्रैंड की और ventilation के लिए आपको एक जो है window cutout यहां पे दे रखा है soft closure cabinets आपको यहां दे रखा है उसके अंदर भी जो है आपको partitions दे रखा है तो आप easily जो है अपना समान जो है वो store कर पाएंगे आप देख सकते हैं यहां पे और दो sink आपको यहां पे मिल जाते हैं fitting जो है वो jaguar की आपको मिलती है क्योंकि एक बहुत बढ़िया जो है brand है fitting के अंदर अपने सब तरह के लिए racks आपको यहां मिल रहे है आगे चलते हैं हम अपने first bedroom की तरफ अच्छा flooring की बात करें तो flooring में जो tiles हैं वो भी अच्छी size में है और vertified tiles आपको यहां पे मिल जाती है यहां पे हम आजाते हैं हमारे first bedroom की तरफ first bedroom का interior भी बहुत ही बढ़िया तरीके से designed है ceiling design आप देश सकते हैं एक बहुत ही बढ़िया design आपको यहां पे मिल जाती है और wooden touch के अंदर जो है इन्होंने tiles को दिया है यहां पे wooden style tiles आपको यहां पे मिलती है वाल पेपर का इन्होंने अच्छा यूज किया है focus leds यहां पे लगा रखी है इससे कि आप book reading करना चाहें तो book reading कर सकते हैं और अपना जो dressing area है वो भी बड़ा एहम रोल प्ले करता है तो जो आपको यहां पे इस तरीके से मिल जाते है यहां आप इसको अपना dressing area भी बना पाएंगे और washroom जो है कुछ तरीके से washroom दे रखा है काफी अच्छी space है washroom में भी पड़िया space दे रखी है और color combination बहुत अच्छे use किये अब हम चलते हैं हमारी back lobby की तरफ और देखते हैं पीछे lobby में आपको क्या क्या चीज़े मिल जाती है कितनी size में मिलती है कुछ इस तरीके से जो है आपको back lobby मिल रही है यहां पे उपर तक आपको पूरा ventilation मिलता है water tap option दे रखा है जिसे कि आप cooler लगाते हैं या फिर कुछ washing मगर आप washing machine मगर रखते हैं तो उनको आप easily use कर पाएंगे और यहां पे आपको मिल जाता है water led panel को इस तरीके से यहां पे आप अपना led जो है place कर पाएंगे और अब हम चलते हैं हमारे first floor की तरफ और first floor के उपर भी एक जो floor आपको मिलता है वह half बनावा है ठीक है और stairs में जो है आपको ग्रेनाइट मिलता है और साथ ही साथ जो है आपको lights मिल जाती है जिससे की जो है राज को जब आप चड़ते हैं तो वह जो है आपको easy easy तरहेगा और अब हम आचुके हमारे first floor के living area की तरफ यहां पर भी जो है आपको पूरा furniture आप देख रहे हैं आप पर सब चीज़े मिलती है sofa हो गया यहां पर आप sofa जो है आपको मिल जाएगा wallpaper का इन्होंने बहुत बढ़िया use किया है एसी के सभी points bedroom में आपको दे रखे हैं यहां भी आपको मिल जाता है अब हम चलते हैं हमारे जो है second bedroom की तरफ second bedroom का interior जो है कुछ इस तरीके से है आप देख सकते हैं wallpaper का यूज किया हुआ है ओवरेड पर आपको AC के लिए आपको फिटिंग मिल जाती है और चत पे जो है ceiling की design एक अच्छा और linguistic approach देती है अब आगे हम चलते हैं हमारे balcony की तरफ balcony जो है काफी सही स्पेस पर जो है प्रोवाइड करा रखी है balcony भी जो है बड़ी जरूरी रोल प्ले करती है यहां शाम को आप बैट करके चाय कॉफी पी सकते हैं अपने family के साथ में आप design देख सकते हैं उपर की ceiling design है balcony की कुछ तरीके से हैं और आसपास की आप locality देख सकते हैं जो आप बहाँ जो देख रहे हैं वो जो है आपकी मेन म न्यू संगाने रोड से जो location अभी हम देख रहे हैं आईए वह हम चलते हैं हमारे washroom की दरफ की washroom इसमें कैसा attach आपको मिल जाता है washroom से पहले जो है आपको यहां पर wardrobe आपको यहां मिल जाएंगे यहां पर अपना सारा समान इस टोर कर सकते हैं और कुछ इस style के अंदर आप जो है इसके अंदर आपको एक और space मिलता है आप इस bedroom के अंदर आप चाहें तो यहां पर पूजा रूम या फिर आप अपना store room या फिर separately dressing area भी आप इसको बना सकते हैं और light का option आपको दिख रहा है यहां पर light की आपको मिल जाएगी अब हम चलते हैं हमारे थर्ड bedroom की तरफ थर्ड bedroom में आप जैसे एंटर करेंगे तो यहां जो है पीछे की तरफ आपको मिल जाएगी एक dressing table और थर्ड bedroom का इंटियर जो है आपको इस तरीके से दिया गया है यहां पर होती बढ़िया फोकस एलेडी के साथ में सीलिंग डिजाइन आप देख सकते हैं फ्लोर पर आपको वुड़न स्टाइल टाइस मिल जाती है एलेडी भी आपका एजिली प्लेस हो जाएगा यहां पर वुड़न एलेडी पैनल के उपर और यहां पर भी जो है आपको वुड़न वाडरोग दिये में तो जो है आपकी वाइफ को जाफी लेडी को कोई शिकायद में होने वाले है समान स्टोर करने कोई पर्लम नहीं आएगे और यहां भी जो है आपको वाच्ट्रूम अटाइज मिल जाता है कुछ तरीके से काफी अच्छी स्पेस के अंदर ओवरेड शावर आपको यहां पर मिल रहा है बहुत ही बड़ीया सेंट्री वेर उनने यूज़ किये हैं है हम देख लेते हैं पिसकी जो लोबी है इस तरीगे से यहां पर पुरा वेंचलेटर एरिया है क्योंकि यह तो इस तरीगे से आपको वेंचलेशन मिल जाता है चाहिए मिल चलते हैं हमारे टैरेस की तरफ टेरेस भी बहुत अच्छे टंग से डिजाइन गिया इन्होंने अभी उसका काम चल रहा है वो भी डिजाइन हो जाएगा और उससे पहले आप आप ही देखेंगे मैंने सब्सक्राइब कर देना और नीचे हमने टाइटल और डिस्क्रिप्शन में नंबर दे रखें वहां पर नंबर पर कॉल करिएगा और यहां पर साइट विजिट जरूर करिएगा अब हम चल रहे हमारे टैरेस की तरफ टैरेस पर भी आपको एक अलग ही लुक और अलग ही फील आता है यहां पर जो है आपको एक आप इसको बेडरूम के तौर पर भी यूज कर सकते हैं यहां पर एक फॉर्मल जो है ड्रॉइंग रूम की तरह भी लिविंग एरिया की तरह भी यूज कर सकते है इसको यहाँ को बैड मिल जाता है और यह जो हो गया हमारा टर्रेश है अभी हम बैक साइड देख लेते हैं यहाँ भी जो है आपको अटैज बॉच्टरूम मिल जाता है यहां पर आप अगर शौकीन है तो बार एरिया भी बना सकते हैं बार काउंटर भी आप अपना खुद का लगा, सकते हैं हम पे, बहुत बढ़िया है, चाहँ तरफ से अब हम चलते हैं हमारे आगे टेर्स गार्डन की तरफ जो कि अभी बन रहा है कुछ दुनों में तियार हो जाएगा यहां पर आपको बहुत ही ब्यूटिफुल सा बहुत ही बढ़िया सा टेर्स गार्डन आपको मिलेगा जहां पर अपना जो है फैमिली के टाइम अच्छे ड सनलाइट के तो विटामिन दी खूब मिल जाएगा आपको और संसेट होता है पीछे की दरफ में आप संसेट का भी नजार ले पाएंगे तो जी कुछ इस तरीके से थी इस पूरे विला की डीटेल जो हमने अपी बताई आपको और अगर हम प्राइस की बात करें तो यह जो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप यहां पे विजिट करना चाहते हैं तो जो नंबर है हमने वो टाइटल और डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप डिरेक्ली कॉल करके यहां आपने विजिट बुक कर सकते हैं और यहां इसको झाल झाल